This is Virender Mehta welcome you all on the MEMORY GENIUS channel. आज कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आप बहुत ध्यान से समझेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा है कि सर हम साधना करते हैं और हमें सपनों के अंदर जो है सांप दिखाई देते हैं, स्नेक्स दिखाई देते हैं, तो इसका क्या मीनिंग है? देखिए, सबसे पहले तो आप ये अच्छे से समझिए कि ड्रीम का क्या मतलब है। देखिए, ड्रीम का मतलब है प्रोजेक्शन, ठीक है। जो भी चीज हमारे डीप सबकॉन्शियस माइंड में है उसी का जो प्रोजेक्शन होता है वो ड्रीम में होता है। या यूँ कह लीजिए कि जो भी हमारी डिजायर्ड है, जो भी डीप तक जो डिजायर्ड है वही हमें जो है प्रोजेक्ट होता है हमारे ड्रीम्स के अंदर। तो ये बिल्कुल साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है, इस चीज को आप हमेशा ध्यान रखिएगा। कभी भी ये जानना हो कि हमारे सबकॉन्शियस माइंड में क्या है या हम क्या चाहते हैं, हमारी इच्छा क्या है, तो बहुत ही सुंदर उपाय है, जिस चीज के आपको सपने आते हैं, जो आपको विजुअलाइजेशन होता है कि जो जिस भी चीज का जो प्रोजेक्शन है वो आपको दिखाई देता है, वही आपकी डिजायर है। ये तो हुआ नंबर वन कॉन्सेप्ट। अब जो आपने पूछा है कि सांप दिखाई देते हैं, राइट, तो देखिए सांप का दिखने का जो मतलब है वो इतना है कि आपके जितने भी विकार हैं या आपकी जितनी भी नेगेटिविटी, नेगेटिविटी है जो आपके सबकॉन्शियस माइंड में है वो बर्न हो रही है, ठीक है। जो भी आपके लस्टफुल विचार हैं, राइट, वो बर्न हो रहे हैं, वो रिलीज हो रहे हैं। तो बहुत ही शुभ संकेत है अगर आपको जो स्नेक्स हैं वो अगर आपको दिखाई दे रहे हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि अगर किसी को स्नेक्स नहीं दिखाई दे रहे तो वो साधना जो है वो गलत कर रहा है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हो सकता है किसी को दिखाई दें, हो सकता है किसी को नहीं दिखाई दे। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो पहले आप अच्छे से समझें कि ड्रीम्स के अंदर वही हमें दिखाई देता है जो हमारी जो छुपी हुई जो डिजायर्ड है, जो डीप हमारे सबकॉन्शियस माइंड के बॉटम में है, वही हमको दिखाई देती है ड्रीम्स के अंदर। अगले सवाल की तरफ चल रहे हैं। किसी ने पूछा है कि सर यंग एज में जो बाल हैं ये सफेद हो गए हैं, ग्रे हो गए हैं, तो इसका क्या सोल्यूशन है? क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि जो हमारे बा-, बाल जो हैं वो फिर से या तो काले आ जाएं और इस चीज से मतलब कैसे जो है हम छुटकारा पाएं? देखिए, अच्छा सवाल है। आज देख ही रहे हैं हम यंग एज में क्या बच्चों के भी जो है वो बाल सफेद होने मतलब स्टार्ट हो रहे हैं। वैसे तो मैं वीडियो कर चुका हूं ऑलरेडी बालों के ऊपर, आज फिर से अगर ये क्वेश्चन पूछा है तो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए, आपको सबसे पहले अपना फूड हैबिट जो है वो चेंज करना पड़ेगा।
आप वैदिक फूड की तरफ आगे बढ़ें। वैदिक फूड के बारे में मैं बहुत सारी बात कर चुका हूं अपने प्रीवियस वीडियोस में। कच्चा रोफ जो आपका फल है वो आप खाएं, कच्चा फूड जैसे शलगम, गाजर, राइट, मूली है, टमाटर है, जितना कच्चा हो सके। फ्रूट जूसेस हैं, खूब पीजिए आप। आप अपने फूड की क्वालिटी के अंदर इंप्रूवमेंट जो है वो लेकर के आए। निश्चित रूप से एक ये बड़ा फैक्टर है जो काम करेगा। इसके साथ साथ आप डेली क्या योगासन कर रहे हैं, क्या डेली आप प्राणायाम कर रहे हैं, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देखिए, प्राणायाम से ही जो प्राणिक एनर्जी है, आपका जो प्राणमय कोश है, ये स्ट्रांग बनता है, ये पावरफुल बनता है। तो इसका जो डायरेक्ट इंपैक्ट है वो आपके बालों पे भी जाएगा और कंप्लीट बॉडी के ऊपर जाएगा। और साथ में ब्रह्मचर्य, देखिए सीमन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सीमन का अगर वेस्टेज हो रहा है तो निश्चित रूप से this is one of the symptom जो हमें ये दिखा रहा है कि आपके अंदर जो शक्ति है वो कम हो रही है। उसी का कारण है बाल का, बालों का सफेद होना या आंखों का अंदर धंसना या चश्मा लगना या फिर कमजोरी जो है महसूस करना। तो आप इस चीज को समझें बहुत अच्छे से, आप वर्कआउट करें, योगासन, प्राणायाम और अपनी फूड हैबिट्स को इम्प्रूव करें। निश्चित रूप से जो ये जो समस्या है बालों की, आप इससे छुटकारा पाएंगे। इसके साथ साथ जो आंवला है जिसके अंदर विटामिन सी है, आप आंवले का टुकड़ा लेके उसको काट के एक तो आप वो जो है उसकी मसाज करें, घिसे पूरे बालों के अंदर, या फिर अगर आंवले का अगर पाउडर मिल जाए, आप रात को भिगो के रख दें। एक काली छोटी सी कढ़ाई हो तो वो बहुत अच्छा है, उसके अंदर आप शिकाकाई, आंवला, ये चीजें डाल के थोड़ा सा उसको भिगो के और आप ढक के रख दें। मॉर्निंग में आप उसको अप्लाई करें, लगाएं, एक चाहे आधा घंटा एक घंटा लगा रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप सिंपली उसके बाद बालों को वॉश कर लें। शैम्पू जो है मैं आपको नहीं रिकमेंड करूंगा आप यूज करें, क्योंकि उनमें केमिकल्स है। आप प्लीज नेचुरल जो सिस्टम है हमारा, वैदिक सिस्टम है, आप उसकी तरफ जाएं, क्योंकि इन्हीं कारणों से जो डाइल्यूशन है, जो पोल्यूशन है, राइट, वो हमारी बॉडी में हो रहा है। तो आप थोड़ा सा नेचुरल सिस्टम जो है वो यूज करें, निश्चित रूप से आपको आपकी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। अगले सवाल की तरफ चल रहे हैं। किसी ने पूछा कि सर यंग एज में हार्ट अटैक जो है वो बहुत हो रहे हैं, बहुत ही यंगस्टर्स हमें सुनने को मिलता है कि हार्ट अटैक हो गया और वो चले गए। तो देखिए उसका उत्तर भी ये सेकंड वाले क्वेश्चन के आंसर के अंदर छुपा है। आप प्लीज अपनी जो फूड हैबिट्स हैं उसको इंप्रूव करें। अगली बात, जो मेन कारण है हार्ट अटैक का, वो मैं आपको बता रहा हूं। This is just due to negative emotion.
देखिए, जब हम नेगेटिव इमोशन को इन्वोक करते हैं ना, डिप्रेशन का भाव, जेलसी का भाव, राइट, रिसेंटमेंट, अंदर एंगर है, तो ये कुछ इमोशंस हैं जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट जो है हमारे जो हार्ट है उसके ऊपर पड़ता है। हार्ट का ब्लॉकेज होना वो भी इसी का कारण है। तो प्लीज आप ये नेगेटिव इमोशंस इन्वोक करने छोड़ दें, क्योंकि दिल छोटा हो रहा है, मींस श्रिंक हो रहा है। जैसे जैसे हम स्वार्थ बढ़ रहा है ना, सेल्फिशनेस बढ़ रही है, अनकंडीशनल लव कम हो रहा है, हर एक को रेस लगी है मतलब आगे निकलने की, उसी की वजह से जो नसें हैं अंदर की, हार्ट की, ये ब्लॉक हो रही हैं और उसी की वजह से हार्ट अटैक है। तो आप जो है पॉजिटिव इमोशंस इन्वोक करो, जिससे जिन कारणों से जो आपका हृदय है, आपका दिल छोटा हो रहा है, उसको बड़ा करने की जरूरत है। दिल बड़ा करो, विशाल करो, अनकंडीशनल लव सबके लिए सोचो, उसी से ही ये जो प्रॉब्लम है ये दूर होगी। और साथ में योगासन, प्राणायाम वो तो करना ही है। एक आसन जरूर मैं आपको बता रहा हूं, वो अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से हार्ट अटैक नहीं हो सकता। वो है सेतु बंधासन, राइट। तो आप इसको गूगल में सर्च भी कर लीजिएगा, आपको पूरी डिटेल्स इसकी मिलेंगी। बहुत अच्छा आसन है हार्ट के लिए। तो निश्चित रूप से आपकी जो हार्ट है ये यंगस्टर्स का स्ट्रॉन्ग बनेगा अगर आप इन चीजों को फॉलो करें। अगले सवाल की तरफ चल रहे हैं कि सर Marriage के लिए जो Right Partner है उसका हम चुनाव कैसे करें। बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं Marriage से रिलेटेड। यह भी पूछा गया है कि सर हम तो ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हैं, पर क्या पता, कैसे पता चलेगा जिससे हम शादी करने जा रहे हैं क्या वो भी ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, वो तो लस्टफुल नहीं होंगे। तो इससे रिलेटेड और भी बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं, लेकिन आज मैं इसका आंसर जो है आपको जरूर दूंगा। देखिए, Marriage की अगर मैं बात करूं तो देखिए, अगर मैं ये बोलूं कि आप अपना कर्म कीजिए, आप बिल्कुल जांच परख के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो करें, उसके बारे में जानें, 80% चीज इस रिलेशनशिप के अंदर जो मैटर करती है वो है कार्मिक डेप्ट्स की। देखिए, 80% जो भी आपके पिछली लाइफ के अंदर या पीछे जो भी आपके कर्म्स रहे हैं, राइट, जो कर्मास आपने परफॉर्म किए हैं, उसी के अकॉर्डिंग, उसी कार्मिक डेप्ट के अकॉर्डिंग आपको आपका लाइफ पार्टनर जो है ये मिलेगा। 80% कह रहा हूं। हाँ, 20% आप अपना पूरा कर्म कीजिए, आप उसकी जो क्वालिटीज हैं, जो भी उनमें गुण हैं, आप लिस्ट बनाइए आपको चाहिए क्या, राइट। तो उसके अकॉर्डिंग आप पूरा एक्सप्लोर कीजिए, आप पूछिए, आप सबसे पहले अपने बारे में बताइए, अपनी हॉबीज, अपना इंटरेस्ट एरिया, और फिर उनके बारे में आप पूछिए जब फर्स्ट मीटिंग होती है कि आपका इंटरेस्ट एरिया क्या है, राइट? क्या साधना करना आपको अच्छा लगता है? तो ऐसे एक क्वेश्चनेयर बनाइए, उस क्वेश्चनेयर से आपको हेल्प मिलेगी, निश्चित रूप से आपको पता चलेगा कि उनका एटीट्यूड क्या है। आप कहेंगे कि नहीं सर, उस समय तो वो बहुत एक्टिंग करेंगे, उस समय तो वही बोलेंगे जो हम चाहेंगे। तभी मैं कह रहा हूं कि अस्सी प्रतिशत, एट्टी परसेंट डिपेंड करेगा कार्मिक डेप्ट्स के अकॉर्डिंग। लेकिन मैं फिर भी आपको सोल्यूशन दे रहा हूं। देखिए, जो भी हम चाहते हैं आप उसको क्रिएट कीजिए। तभी हम सबको बोलते हैं कि श्री विद्या साधना करो, क्योंकि श्री विद्या साधना करते समय जैसा हम विजुलाइज करते हैं, फील करते हैं, बिल्कुल हम अट्रैक्ट करते हैं जैसा लाइफ पार्टनर हमको चाहिए, राइट। और साधना करने से ही जो पिछली लाइफ के जो हमारे कार्मिक डेप्ट्स पड़े हैं या नेगेटिव साइकिक इंप्रेशंस हैं, वो रिलीज होना शुरू कर देते हैं। और जब वो रिलीज हो जाएंगे तो निश्चित रूप से हम जैसा पार्टनर हम चाहते हैं वैसा ही पार्टनर मिलेगा। क्योंकि आजकल का जो समय ये आ गया है कि डाइवोर्स पहले हो जाता है, शादी बाद में होती है। तो बहुत ही डेंजरस युग चल रहा है, मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि यही वो डिसीजन है। अगर ये डिसीजन गलत हो गया, अगर गलत चुनाव हो गया लाइफ पार्टनर का, तो फिर पूरी लाइफ जो है वो हेल हो जाती है। और अगर यही चुनाव अगर सही हो जाए तो वो पूरी जो लाइफ है वो डिवाइन हो जाती है। तो घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। आप अपना कर्म जरूर करें, आपको जैसा लाइफ पार्टनर चाहिए आप अपनी जो प्रायोरिटीज हैं वो सेट करें। आपको इंटरनल ब्यूटी के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है या एक्सटर्नल ब्यूटी के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, कौन-कौन सी क्वालिटीज हैं जो आप चाहते हैं आपके लाइफ पार्टनर में हो, और उस समय आप डिस्कस, डिस्कस कीजिए, राइट, आप ऑब्जर्व कीजिए। लेकिन फिर वही बात, ये केवल बीस प्रतिशत चीज ही मैटर करेगी, अस्सी परसेंट वही होगा जो आपके कर्म हैं पिछली लाइफ के। और उसका भी सोल्यूशन है कि साधना करने से वो नेगेटिव कर्मास भी बर्न हो सकते हैं, राइट। तो I think मैंने आपके इस सवाल का जो जवाब है वो दिया है। फिर भी अभी भी क्वेश्चन अगर आपके माइंड में हो, आप डायरेक्टली मेरे व्हाट्सएप पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। I will definitely try my best to help you out from all these kind of problems, और you can comment on our YouTube channel. तो आप शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट आंसर्स हैं, राइट, जो सभी को इसकी नीड है और सभी को हम चाहते हैं कि लाभ जो है वो पहुंचे, right. So with these words, thank you so much, have a great day, bye bye.